बीए भाग द्वितीय में भारतीय सामाजिक समस्या पुस्तक में हम बाल अपराध का अध्ययन कर रहे हैं। आज हम बाल अपराध के कारणों का अध्ययन करेंगे। देखिए, बाल अपराध के जो कारण सामान्यतः विभिन्न देशों में पाए जाते हैं, वे ही कारण भारत में लागू होते हैं। इसके अतिरिक्त बाल अपराध में उन सभी कारणों का भी योग रहता है जो पूर्ण अपराध के हैं और जिनका वर्णन हम अपराध वाले अध्याय में कर चुके हैं। बाल अपराध के कारणों में हम पहला देखते हैं पैतृकता। देखिए, लोम्ब्रोसो तथा उनके अनुयायियों के मतानुसार बालकों में अपराध करने की प्रवृत्ति आनुवंशिक गुणों का प्रभाव है। यह प्रवृत्ति उनको अपने माता पिता से प्राप्त होती है। दूसरा कारण है पैतृकता के अलावा पारिवारिक कारण। बाल अपराधियों के पारिवारिक कारणों में हम पहला लेते हैं शारीरिक आनुवंशिकता। बालक की आनुवंशिकता का प्रभाव उसके शारीरिक स्वास्थ्य पर प्रत्यक्ष रूप से पड़ता है। उसके शारीरिक स्वास्थ्य का सामाजिक व्यवहार पर भी प्रभाव पड़ता है। अस्वस्थ एवं दुर्बल शरीर वाले बालक स्वस्थ बालकों के समक्ष अपने को हीन समझने लगते हैं। हीन भावनाओं और शारीरिक दुर्बलता के कारण ऐसा बालक वैध विधियों से अपनी इच्छाओं की पूर्ति नहीं कर सकेगा, अतः उसमें द्वेष एवं प्रतिद्वंदी भावनाएँ उत्पन्न हो जाएँगी और वह अपराध की ओर अग्रसर होता है। टूटे हुए परिवार, पारिवारिक कारणों में दूसरा कारण है टूटे हुए परिवार। वह परिवार जिसके पास अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति का कोई नैतिक साधन नहीं होता, अथवा जब परिवार में धनोपार्जन की मृत्यु हो जाती है या वह परिवार से अपना संबंध विच्छेद कर लेता है, तो वहाँ नियंत्रण के अभाव में या उदरपूर्ति हेतु अनैतिक विधियों का सहारा लेना पड़ता है। अधिकांश बाल अपराधी टूटे परिवार की उपज होते हैं। इसकी पुष्टि हीले और ब्रोन, ब्रोनर ने अपने शिकागो और बोस्टन नगरों के निरीक्षण द्वारा की, जहाँ के 4000 अपराधियों में से 2000 से अधिक के टूटे परिवार के सदस्य थे। पारिवारिक कारण में अगला का है अनैतिक परिवार। यदि परिवारों में बच्चे के माता-पिता या अन्य सदस्य अनैतिक हैं तो बच्चों पर उस अनैतिक का प्रभाव पड़ता है। यदि माताएँ व्यभिचारिणी हैं या अवश्यवर्ती से लिप्त हैं तो निश्चय ही परिवार में विशेषकर लड़कियों को भी उसका अनुकरण करने की प्रेरणा मिलेगी। यही बात पिता और पुत्रों पर भी लागू होती है।
अगला कारण है अपराधी भाई बहन। इसमें कोई संदेह नहीं कि यदि घर के बड़े बच्चे अपराधी व्यवहार में क्रियाशील हैं तो उनकी अनैतिक क्रियाओं का छोटे बच्चों पर अवश्य ही प्रभाव पड़ता है। विशेषकर लड़कियों में इस प्रत्येक, इसे प्रत्यक्ष रूप से देखा जा सकता है। जब बड़ी बहन अपराधी प्रवृत्ति को, प्रवृत्ति की ओर अग्रसर होती है तो छोटी बहन भी उसका अनुकरण करती है। बाल अपराध का अगला कारण है तिरस्कृत बालक। अपराधी शास्त्रियों के अनुसार माता पिता द्वारा तिरस्कृत तिरस्कृत बालकों में अपराधी प्रवृत्तियाँ उत्पन्न हो जाती हैं। इस तिरस्कार का मूल कारण सौतेली माता का होना माना जाता है। इन तिरस्कृत बच्चों को माता के प्यार के स्थान पर अपराधियों का प्यार मिलता है, तब वे कुछ ही समय में उनके द्वारा बताए हुए अपराध कार्यों को करने लगते हैं। पारिवारिक कारणों में अगला आपराधिक कारण है परिवार की आर्थिक स्थिति। निम्न आर्थिक स्तर वाले परिवारों में बाल अपराध देखने को अधिक मिलते हैं। ऐसे परिवारों में सीमित आर्थिक साधनों के कारण माता पिता अपने बच्चों की समस्त इच्छाओं को पूरा करने में असमर्थ होते हैं। फलस्वरूप बालकों में असंतोष एवं हीन भावना जागृत होने लगती है और यह स्थिति अपराधी व्यवहार के लिए उपयुक्त होती है। घर की परिस्थितियाँ, यदि बच्चों के भाई बहन अपराधी हैं, यदि उनके माता पिता उनके साथ कठोर व्यवहार करते हैं, यदि परिवार के सदस्य परस्पर लड़ते झगड़ते हैं, यदि बच्चों पर नियंत्रण की शिथिलता है तो बच्चे अपराध के मार्ग पर चलने लगते हैं। यदि घरों में बच्चों के खेलने के लिए स्थान नहीं है तो गलियों में आवारा घूमने लगते हैं और बुरी संगत में पड़ जाते हैं और अपराध की ओर अग्रसर होते हैं। पारिवारिक कारण के बाद में बाल अपराध का अगला कारण है व्यक्तिगत कारण। कुछ व्यक्तिगत कारण भी बाल अपराधियों की प्रवृत्ति को जन्म देते हैं, बाल अपराध की प्रवृत्ति को जन्म देते हैं। व्यक्तिगत कारणों में शारीरिक विकार या फ़िज़िकल डिफेक्ट्स कहते हैं, आते हैं। प्राय अपराधी शरीर अपराधी शरीर से कुछ विकृत होते हैं तो बालक उपेक्षा का कारण बन जाते हैं। इस उपेक्षा तिरस्कार के कारण बालक के आत्मगौरव को ठेस पहुँचती है। परिणाम स्वरूप उसमें बदले की भावना उत्पन्न हो जाती है, जो उसे अपराध बना दे, अपराधी बना देती है। कभी कभी किसी रोग के कारण बालक काना, बहरा या लंगड़ा होता है तो स्वयं को उपहास का विषय समझना, समझने लग जाता है। रोग के कारण मानसिक तनाव पैदा होता है, जिसका अंतिम परिणाम अपराधी होता है। बाल अपराध के जो मनोवैज्ञानिक कारणों की बात करें तो एक पहला कारण है मानसिक दुर्बलता। बाल अपराध अनेक केसों में एक व्यक्ति की मनोवैज्ञानिक आवश्यकता का उत्तर है।
अपराधी बालक मानसिक दुर्बलता का शिकार होते हैं, वे मंदबुद्धि होते हैं और सदैव भावना के भावना के वशीभूत होकर कार्य करते हैं। उनको स्वयं पर कम नियंत्रण रहता है। उनकी मानसिक आयु साधारणतः कम होती है। अतः यदि बालक की जन्मजात मूल प्रवृत्ति का उदा उदात्तीकरण नहीं सम, नहीं होता तो इसका परिणाम बाल अपराध होता है। मानसिक विकास न होने के कारण उन्हें अच्छे बुरे का ठीक ठाक ज्ञान नहीं होता है और न ही वे आपराधिक कार्यों के परिणामों को सोच सकते हैं। अतः उनके मन में जो कुछ आता है वही कर डालते हैं और परिणाम स्वरूप अपराधी बन जाते हैं। मानसिक दुर्बलता से ग्रस्त बाल अपराधियों के अधिकांश अपराध भगोड़ेपन, क्रूरता व हानि पहुँचाने के होते हैं। बाल अपराधियों का मनोवैज्ञानिक कारणों में मानसिक दुर्बलता के अलावा है अवरुद्ध इच्छा। देखिए, मैकडूगल के अनुसार प्रत्येक मूल प्रवृत्ति के साथ एक उद्वेग जुड़ा रहता है। उदाहरण के लिए, पलायन एक मूल प्रवृत्ति है, उसके साथ भय या उद्वेग जुड़ा होता है। जब मूल प्रवृत्ति अवरुद्ध हो जाती है, तब यह भावना ग्रंथि को उत्पन्न करती है। इससे बालक में बेचैनी पैदा होती है। यह बेचैनी उसकी, बेचैनी इसकी अन्य इच्छाओं को भी प्राप्त होती है। यही कारण है कि बच्चा धमकाने पर झूठ बोलता है, घर से भाग जाता है। इतना ही नहीं, अवरुद्ध इच्छाओं के कारण बालक के मानसिक संघर्ष पैदा हो, बालक में मानसिक संघर्ष पैदा हो जाता है। यह मानसिक संघर्ष अनेक अपराधों का कारण बनता है। बाल अपराध का अलग, अगला कारण है वातावरण संबंधी कारण। मानव के प्रत्येक कार्य, व्यवहार एवं गतिविधि पर उसके वातावरण का गंभीर प्रभाव पड़ता है। यह वातावरण घर के अंदर तथा घर के बाहर दोनों स्थानों पर अपना प्रभाव रखता है। घर के अंदर का वातावरण बालक को निम्नलिखित परिस्थितियों से अपराधी बनाने में सहायक होता है, जैसे निर्धनता। श्री सिंह महोदय के अनुसार इस, इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि निर्धनता बाल अपराधी आयोगों की उत्पत्ति के लिए बहुत ही उपजाऊ भूमि है। हमारी सामाजिक व्यवस्था ऐसी है कि जिसमें बालकों को विविध प्रकार के शौक लग जाते हैं। शौक लग जाते हैं जैसे सिनेमा देखना, तंबाकू का सेवन करना, सिगरेट पेन पीना इत्यादि। पारिवारिक निर्धनता निर्धनता के कारण स्वयं उनके पास धन नहीं होता, फलतः वे चोरी करना सीख जाते हैं। लड़कियों को फ़ैशन में अत्यधिक रुचि हो जाती है और वह अपनी इस इच्छा को पूरा करने के लिए व्यभिचार द्वारा धनोपार्जन करने लगती हैं। इसके अतिरिक्त घर में आय का समुचित साधन न होने व सदस्य अधिक होने के कारण घर का वातावरण अशांत हो जाता है।
कभी कभी आय की वृद्धि के लिए माताएँ घर से बाहर काम करने लगती हैं, इससे बालक पर नियंत्रण उठ सा जाता है, बच्चे आवारा घूमते रहते हैं और इसका परिणाम अपराध अपराध होता है। अगला कारण है यौन विकार। जब घर में सदस्य संख्या अधिक होती है तब भीड़ भाड़ के कारण बालक उसी स्थान पर सोता है जहाँ पर माता पिता सोते हैं। यह बात कई दृष्टि से अनुपयुक्त है। माता पिता बालक को गहरी निंद्रा में प्रस्तुत समझकर संभोग में प्रवृत्त होते हैं, जबकि बालक वास्तव में सोया हुआ नहीं होता। इससे बालक की यौन यौन सुविधा उत्तेजित होने लगती है, परिणाम स्वरूप अपराध की ओर झुकता है। सुदोष पारिवारिक संबंध। सदोष पारिवारिक संबंधों में कई बार परिवार में माता पिता के संबंध दोषमय हो जाते हैं। फलतः घर में माता पिता में संघर्ष बालक के सामने आते हैं, जिससे बालक की ओर कोई ध्यान नहीं दे दिया जाता। उसके मन में माता पिता के प्रति आदर का भाव लुप्त हो जाता है। घर में सौतेली माता या सौतेले पिता के कारण बालक के साथ दुर्व्यवहार किया जाता है। ऐसी स्थिति में बालक का विद्रोह बनना विद्रोही बनना स्वाभाविक होता है। इस प्रकार सदोष पारिवारिक संबंध के कारण बालक को उचित प्यार व संरक्षण नहीं मिल पाता। परिणाम स्वरूप बालक है वो अपराध की ओर चल पड़ता है। पारिवारिक घृणा है, घृणा को जन्म देती है। बालक हर समय माता पिता की प्रसन्नता तथा क्रोध व विक्षोभ को अत्यंत समीप से देखता है। यह एक प्रकार का सहयोगात्मक वातावरण है जो घर में प्राय हर समय बना रहता है। ऐसे वातावरण का बालक के मस्तिष्क पर बुरा प्रभाव पड़ता है। कठोर अनुशासन भी बाल अपराध को बढ़ावा देता है। कभी कभी माता पिता अपने बच्चों को अत्यधिक आदर्श रूप देखने के लिए उन पर कठोर अनुशासन रखते हैं। इससे इससे बालकों में विद्रोह की भावना पैदा होती है। वे अनुशासन की कठोरता से बचने के लिए घर से भाग जाते हैं और अंततः अपराधों की ओर प्रवृत्त होते हैं। इसका अगला कारण है दुराचारी परिवार। प्राय अशिक्षित घरों में व्यक्ति अपनी अपनी स्त्रियों के प्रति निर्दयता निर्दयता का व्यवहार रखते हैं। ऐसे घरों में 24 घंटे मारपीट, लड़ाई झगड़े होते रहते हैं। इससे घर में अनैतिकता का वातावरण पैदा होता है, जिससे बच्चे बाल अपराधी हो जाते हैं। बाल अपराध का अलग अगला कारण है साहचर्य संबंधी कारण। कोई भी बालक अकेला होकर बहुत कम अपराध करता है। प्राय अपराध में उसके साथ कोई न कोई अवश्य होता है। इसकी पुष्टि आर एस सिंह के ने इन शब्दों में की कि यह पूर्णतः स्वीकार कर लिया जाता है कि बाल अपराध एक साहचर्य संबंधी वस्तु है। बालक को जैसे साथी मिलते हैं वह उनके साथ वैसा ही सामंजस्य कर लेता है। वह न तो साथ बिना रह सकता है और न ही उन उनसे प्रभावित हुए बिना।
बालक की स्वाभाविक प्रवृत्ति होती है कि वह सम, समान आयु वालों के साथ घुल मिल जाता है। अपने सरल निष्कंकल्प प्राकृतिक स्वभाव के कारण वह सबको अपना विश्वास दे देता है। यदि बाल समय में ने बगीचे से आम तोड़कर चुराने की बात सोची तो बालक को ही भी अनिच्छापूर्ण ही सही साथ होना पड़ता है। इससे बाल अपराधी बनते हैं। अगला कारण है खाली समय संबंधी कारण। बाल अपराध बहुत खाली समय की उपज है। यदि बच्चों को अपना खाली समय बिताने के लिए मनोरंजन या खेल का उचित स्थान उपलब्ध नहीं होता है तो वे अनुचित दिशा में जाना उनके लिए स्वाभाविक हो जाता है। बाल अपराध का अगला कारण है नागरिक पर्यावरण संबंधी कारण। आज का नागरिक पर्यावरण अत्यधिक दूषित व कृत्रिम है। आज भारत में प्रत्येक नगर में सिनेमाघर, हरे भरे बाग, चमकीले और चटकीले अनेक बाजार मिल जाएँगे। इनसे अधिकांश भीड़ भाड़ रहती है। बाल मन पर इस चटक बटक का अवांछनीय प्रभाव पड़ता है। बाल अपराध की ओर ले जाने में ये सब अत्यंत सहायक होते हैं। बाल अपराध के लिए वास्तव में केवल किसी एक कारण को ही उत्तरदायी नहीं ठहराया जा सकता। ये कारण समय, देश, काल और परिस्थिति के अनुसार भिन्न भिन्न होते हैं। इसके अतिरिक्त केवल उपयुक्त कारण ही नहीं, वरन अन्य कारण भी बाल अपराध को बढ़ावा देते हैं। धन्यवाद।